सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश अटल बिहारी वाजपेयी मेडिकल यूनिवर्सिटी की BSc Nursing प्रवेश परीक्षा के लिए। तो राउंड वन काउंसलिंग शुरू हो चुकी है, उसकी गाइडलाइन भी जारी कर दी गई है। आइए कैसे गाइडलाइन आप डाउनलोड कर पाएंगे और उसे उसमें जो फीस जमा होनी है सैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये पूरे प्रोसेस में काउंसलिंग के, उसमें पाँच हज़ार रुपये कैसे बचाएँ जो आपके jabt हो जाते हैं, तो उन पर हम बात करेंगे इस पर्टिकुलर वीडियो में। देखिए ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इसी पर अनाउंस हुआ है और यहाँ पर आप देख सकते हैं information brochure for BSc Nursing counselling round one यहाँ पर अपडेटेड हो चुका है। इससे आप डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे ही इसे आप डाउनलोड करेंगे, करीब करीब चार सौ पैंसठ के बी की ये जो है फाइल है। ये देखिए पूरी डिटेल्ड में आपको चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं। राउंड वन की काउंसलिंग जो है यहाँ पर दी गई है कि बाईस छः से जो है काउंसलिंग कर सकते हैं और ये सत्ताईस छः तक काउंसलिंग कर सकते हैं। यानी इसी में आपको चॉइस फिलिंग और बाकायदा सारी चीज़ें करनी है, रजिस्ट्रेशन के साथ साथ सभी चीज़ें करनी है। फिर सीट अलॉटमेंट जो आएगा, यानी कॉलेज किस दिन आपको पता चलेगा, वो पता चलेगा और तीस तारीख को, यानी तीस जून को आपको पता चल जाएगा कि आपने चॉइस फिलिंग जो की थी, जितने कॉलेज आपने भरे थे वो अनलिमिटेड भर सकते हैं, जितने आप चाहें उतने भर सकते हैं, लेकिन उसमें पाँच हज़ार रुपये जाने का डाउट ज़्यादा रहेगा। तो आइए उस पर भी बात करेंगे भी आगे वीडियो में। तो तीस तारीख को आपको पता चल जाएगा। फिर उसके बाद acceptance of the seat reporting college to admission process, तो यहाँ पर फिर एक जुलाई से लेके आठ जुलाई तक आप जो है चालीस हज़ार रुपये जमा करते हुए जो है सीट को एक्सेप्ट करेंगे। देखिए यहाँ पर आपको कितने जमा करने हैं, चालीस हज़ार रुपये इस तारीख से नहीं, एक जो है यहाँ आपको जमा करने हैं पाँच सौ रुपये, आप समझिए यहाँ पाँच सौ रुपये और प्लस पाँच हज़ार रुपये, ये दो फीस आपको यहाँ पर जमा करनी है इस डेट के बीच में, इस डेट के बीच में जमा करने हैं। यहाँ आपको चालीस हज़ार रुपये जमा करना है ऑनलाइन और फिर ऑफलाइन आपको दो हज़ार रुपये जमा करने हैं। यानी टोटल रुपये कितने हो गए, आप जोड़ेंगे तो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएंगे। कब तक, बाईस तारीख से लेके आठ तारीख तक आप जो है ये रुपया इतना अगर पूरी प्रोसेस कंप्लीट करेंगे तो ये चीज़ें आपके साथ हो जाएंगी। अगर आप आधी अधूरी छोड़ देंगे तो ये पाँच हज़ार रुपये आपके चले जाएंगे और फिर से आप नए राउंड में जब पार्टिसिपेट करेंगे तो फिर से आपको जमा करने होंगे। तो आइए आगे की बात करते हैं। कुल राउंड कितने होने हैं, वो दो और एक तीसरा राउंड यानी मॉप अप राउंड, तीन राउंड यहाँ पर होने हैं और एक अगस्त से यहाँ पर रहेगा। और वही चीज़ जैसा पिछले साल भी और इस साल भी, अगर सीट्स बचती हैं तो मॉप अप राउंड के बाद स्ट्रे राउंड काउंसलिंग यानी चौथा राउंड यहाँ पर होगा। क्लियर, आप समझ गए होंगे। तो यानी तीन राउंड कब तक चलेंगे? तीन राउंड आपके चलेंगे इक्कीस आठ तक, यानी इक्कीस अगस्त तक चलेंगे। तो दूसरा रा-, तीसरा राउंड आपका इकतीस जुलाई से शुरू होगा और उसके बाद जो दूसरा राउंड है वो ग्यारह से शुरू होगा। आठ को ख़त्म और ग्यारह से दूसरा राउंड शुरू हो जाएगा। क्लियर, आप चीज़ें समझ गए होंगे कितने राउंड होने हैं। तीन राउंड फिलहाल डिसाइडेड हैं, अगर सीट बचती हैं तो चौथा राउंड होगा। सबसे पहले आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको इस वेबसाइट पर जाना है और वहाँ पर, अ, जो है लॉगिन करना है। आपको अपनी, अ, आईडी से लॉगिन करना है, रजिस्ट-, अ, सी एन दो हज़ार चौबीस registration ID and password से same as use to filling application form में जो करते थे वही आपको जाना है और लॉगिन करना है। फिर आपको वहाँ पर करना क्या है, पाँच सौ रुपये पे करना है रजिस्ट्रेशन फ़ीस के लिए जो नॉन रिफंडेबल हैं। ये पाँच सौ रुपये नॉन रिफंडेबल हैं। और अगर आपको कॉलेज नहीं मिलता है तो ये पाँच हज़ार रुपये जो security fees के रूप में जमा किए जाएंगे ये आपको वापस कर दिए जाएंगे अगर कॉलेज नहीं मिलता तो। After the completion of the process round, यानी जब सारे, अ, जो है, अ, पूरी काउंसलिंग हो जाएगी और उसमें अगर आपको पाँच हज़ार सीट नॉट है, not been allotted any seat will be refunded counselling security fees to be the source from where the payment is originally made. तो ये चीज़ जो है यहाँ जहाँ से आपने ओरिजिनली मेड पेमेंट किया है वहाँ वापस कर दिए जाएंगे। तो क्लियर, यानी पाँच हज़ार रुपये आपके वापस हो सकते हैं अगर कोई कॉलेज नहीं मिला, किसी भी राउंड में नहीं मिला तो वापस होगा। अगर कोई कॉलेज मिल गया तो ये पाँच हज़ार रुपये आपके वापस नहीं हो, तब नहीं होंगे। अगर ये तभी वापस हो सकते हैं, दो कंडीशंस हैं यहाँ पर, आप समझ लीजिए प्रॉपर वे में कि आपको कॉलेज मिल गया, आपको कॉलेज मिल गया और आपने सीट ले ली, आपने कॉलेज में एडमिशन ले लिया, तो ये पाँच हज़ार रुपये वापस हो जाएंगे। अन्यथा की स्थिति में जो है यहाँ पर आ, आपको कॉलेज मिल गया और आपने कॉलेज छोड़ दिया तो ये जो है आपकी सीट्स जो है ये पाँच हज़ार रुपये चले जाएंगे। दो ही तरीके हैं, आप समझ लीजिए, प्रॉपर वे में समझ लीजिए यहाँ पर। तो प्रॉपर वे में समझने का मतलब यहाँ पर ये देखिए, पाँच हज़ार रुपये कब कब आपको वापस मिलेंगे। एक तो आप कॉलेज एडमिशन ले लीजिए, एक तो आपको क्या ले लेना है, एडमिशन ले लेना है। अगर आपने एडमिशन ले लिया तो ये वापस हो जाएंगे। अगर आपने ले लिया एडमिशन, एडमिशन ले लिया तो ये वापस हो जाएंगे। तो ये क्या हो जाएंगे, वापस हो जाएंगे। अब अगर आप, आपको कॉलेज नहीं मिला, ये वापस हो जाएंगे। कब? अगर आपने एडमिशन ले लिया तो वापस हो जाएंगे। अगर सीट नहीं मिली, क्या अगर सीट नहीं मिली सीट नहीं मिली, अगर सीट कोई भी सीट नहीं मिली तो वापस हो जाएंगे। समझ गए होंगे। अगर सीट कोई भी नहीं मिली तो वापस हो जाएंगे, अगर एडमिशन ले लिया तो वापस हो जाएंगे, दोनों कंडीशन में वापस हो जाएंगे। इसके अलावा कोई भी कंडीशन अगर आपने अप्लाई की, कुछ भी आपके साथ हुआ इसके अलावा, तो वो आपका जो है पाँच हज़ार रुपये वापस नहीं होगा। तो इसलिए बचाने का तरीका क्या हो सकता है कि जब आप चॉइस फिलिंग करें, जब आप चॉइस फिलिंग करें तो संभल के करें, उतने ही कॉलेज भरें, उतने ही कॉलेज यानी उतने ही, जो है कॉलेज भरें जो आपको अगर मिल जाए तो लेना ही, ले ही लें आप, यानी वही गवर्नमेंट हो चाहे वो प्राइवेट हो, आप सभी भर सकते हैं, अनलिमिटेड भर सकते हैं, लेकिन आप चॉइस फिलिंग में उतने ही कॉलेज भरें जितने जिनमें से अगर कोई आपको मिल जाए तो आप हर हाल में वो कॉलेज ले लें, तभी ठीक रहेगा। अगर आपको लगता है कि इस कॉलेज को अगर मिल भी जाएगा तो मैं नहीं लूँगा या छोड़ दूँगा, तो आप उसे चॉइस फिलिंग में ना भरें। क्लियर आप समझ गए होंगे, तभी आपके पाँच हज़ार रुपये बच सकते हैं, वरना ये पाँच सौ और पाँच हज़ार दोनों चले जाएंगे बिना किसी रुकावट के, आपको नहीं मिलेगा। क्लियर। अब आइए प्रोसेस पर आगे बात करते हैं। यहाँ पर जो है जब आपको एक तीस तारीख को सीट पता चल जाएगी, जब तीस ज़ीरो छः को पता चल जाएगा कि कॉलेज कौन सा मिला, तो आपको ऑनलाइन ये चालीस हज़ार रुपये आपको जमा करने होंगे। क्लियर, आप जमा कर गए। फिर उसके बाद ये सीट अलॉटमेंट लेटर जो होगा कैंडिडेट निकाल लेगा और अलॉटेड कैंडिडेट कॉलेज पहुंचेगा, वहां डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, एडमिशन प्रोसेस के रूप में आपको दो हज़ार रुपये देने होंगे। क्लियर, आप समझ गए होंगे। तो यहाँ पर पूरी प्रक्रिया इस तरीके से अपनाई जानी है। यहाँ पर देखिए ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स कब सबमिट होंगे, तो ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट होने का तरीका यहाँ पर दिया गया है कि जब इस एकेडमिक सेशन स्टार्ट होगा तब आप जाएंगे वहाँ पर, तब आपका ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जमा करा लिया जाएगा। क्लियर, आप समझ गए होंगे, पूरी प्रक्रिया समझ गए होंगे। ये राउंड वन की प्रक्रिया है। क्लियर, तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, या कोई और सवाल है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।